जय हिंद, जय शिक्षक। साथियों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दिनांक सात नवंबर जो कि रविवार का दिन है और आगे भी जो रविवार आने वाले हैं उसमें कुछ विशेष अभियान चलने वाला है नए मतदाताओं के पंजीकरण हेतु। इसके लिए सभी जो भी मतदाता बूथ हैं उन पर विशेष अभियान के लिए जो भी बूथ लेवल ऑफिसर हैं, पदाभित अधिकारी हैं, उनको उपस्थित रहने के निर्देश दिए गए हैं सभी मतदान केंद्रों पर। और इस दिन से नए मतदाताओं का पंजीकरण शुरू हो जाएगा। तो आइए देख लेते हैं कि कि कितने आयु वर्ग के बालक बालिका अपने मतदाता पंजीकरण हेतु आवेदन कर सकते हैं, उनके आयु वर्ग की गणना किस दिनांक से की जानी है और उन्हें यदि पंजीकरण करना है तो कौन सा फॉर्म भरना है, ये सब इस वीडियो में देख लेते हैं। वीडियो यदि अच्छा लगे, यूज़फुल लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और यदि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण मतदाता पंजीकरण कार्यक्रम की शुरुआत होने को है और यह एक नवंबर 2021 से 30 नवंबर 2021 तक मतदाता के रूप में पंजीकृत होने का उन्होंने मौका दिया है और इसके लिए विशेष अभियान सात नवंबर से शुरू हो जाएगा। इसमें देख लेते हैं कि मतदाता बनने की पात्रता क्या है। भारतीय नागरिक हों एवं उत्तर प्रदेश के संबंधित निर्वाचन क्षेत्र में सामान्यतः निवास कर रहे हों या उत्तर प्रदेश के लिए विशेषता है। 18 वर्ष की आयु पूरे कर चुके हों अथवा 1 जनवरी 2022 को 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर रहे हों, तो ऐसे युवक और युवती जो 1 जनवरी 2022 को अपनी 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर लेंगे वो भी मतदाता के रूप में अपना पंजीकरण करा सकते हैं। मतदाता पंजीकरण करने के लिए आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके अपना सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन के लिए आपको voter portal dot E C I dot gov dot in website पर ऑनलाइन क्लिक करने पर वोटर पोर्टल खुल जाएगा, जिसमें आप अपनी ट्विटर, फेसबुक, मेल आईडी से रजिस्ट्रेशन करेंगे। तत्पश्चात लॉगिन के बाद डैशबोर्ड पर new voter registration, correction in voter ID, shifted to other play replacement of voter ID, deletion of voter ID इत्यादि ऑप्शन प्राप्त होंगे। निर्वाचक नामावली में नाम सम्मिलित किए जाने के लिए न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आप अपना नाम नामावली में सम्मिलित कराने हेतु आवेदन कर सकते हैं। यदि निर्वाचक नामावली में शामिल आपकी प्रविष्टि में किसी प्रकार का संशोधन अपेक्षित है तो करेक्शन इन वोटर आईडी पर क्लिक कर आप अपनी प्रविष्टि शुद्ध कराने हेतु आवेदन कर सकते हैं। इसी प्रकार निर्वाचक नामावली से नाम विलोपित कराने के लिए डिलीशन ऑफ वोटर आईडी पर क्लिक करके नाम विलोपित कराने के लिए आवेदन कर सकते हैं। उक्त के अतिरिक्त N V S P dot in अथवा वोटर हेल्पलाइन ऐप डाउनलोड कर नाम की प्रविष्टि, संशोधन, नाम हटाने हेतु आवेदन किया जा सकता है। अब देख लेते हैं ऑफलाइन आवेदन कैसे करेंगे।
सभी फॉर्म अपने निकटतम पोलिंग बूथ तथा तहसील स्थित मतदाता पंजीकरण केंद्र से अथवा वेबसाइट www.ceouttarpradesh.nic.in से डाउनलोड कर प्राप्त किए जा सकते हैं। संबंधित फार्मों पर आप अपना आवेदन पत्र, फोटो, पता, जन्म तिथि के साथ प्रमाण सहित जमा करें। फॉर्म निम्न स्थान अधिकारी के पास जमा कर सकते हैं। पहला, संबंधित पोलिंग बूथ के बूथ लेवल ऑफिसर के माध्यम से। दूसरा, तहसील स्थित मतदाता पंजीकरण केंद्र। तीसरा, तहसील के उप जिला अधिकारी निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी। चौथा, तहसील के तहसीलदार सहायक निर्वाचन रजिस्ट्रीकरण अधिकारी। या पांचवा, जिलाधिकारी जिला जिला निर्वाचन अधिकारी के माध्यम से आप अपना आवेदन फॉर्म जमा कर सकते हैं। अब किस बात के लिए कौन सा फॉर्म यूज़ किया जाता है? मतदाता पंजीकरण से संबंधित फॉर्मों के बारे में जो जानकारी है, तो फॉर्म सिक्स क्या होता है? पहली बार मतदाता या किसी एक निर्वाचक क्षेत्र से किसी अन्य एक निर्वाचन क्षेत्र में स्थानांतरण के कारण निर्वाचक नामावली में नाम को सम्मिलित कराने के लिए आवेदन फॉर्म सिक्स के द्वारा होता है। फॉर्म सिक्स का किसी प्रवासी निर्वाचक द्वारा निर्वाचक नामावली में नाम सम्मिलित किए जाने के लिए आवेदन किया जाता है इस फॉर्म पर। फॉर्म सात, मृत्यु स्थान परिवर्तन के कारण निर्वाचक नामावली में अन्य व्यक्ति का नाम सम्मिलित करने का आक्षेप, अपना नाम हटाने, किसी अन्य व्यक्ति का नाम हटाने के लिए आवेदन फॉर्म सात भी किया जाता है। फॉर्म आठ है, निर्वाचक नामावली में प्रविष्टि विशिष्टियों की शुद्धि के लिए आवेदन करना होता है। और फॉर्म आठ का है, निर्वाचक नामावली में प्रविष्टि को अन्यत्र रखने के लिए आवेदन, एक निर्वाचन क्षेत्र में निवास स्थान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करने के मामले में। मतदाता केंद्रों पर पंजीकरण हेतु विशेष अभियान दिवस की जो तारीखें हैं वो है सात नवंबर, इक्कीस नवंबर, तेरह नवंबर और अट्ठाईस नवंबर 2021। कॉल सेंटर और हेल्पलाइन नंबर दिया है अठारह सौ एक सौ अस्सी उन्नीस सौ पचास और ईमेल आईडी भी दी है। तो आप यदि नए मतदाता बनना चाहते हैं, पंजीकरण कराना चाहते हैं या सुधार करना चाहते हैं अपने रजिस्ट्रेशन में कोई भी चीज़ आपकी गलत है, कोई भी इंफॉर्मेशन आपकी गलत है, तो आपको इस प्रकार फॉर्म भरने हैं जिस प्रकार उन्होंने दिए हैं। हर के लिए अलग फॉर्म है और रजिस्ट्रेशन के लिए अलग फॉर्म है, तो जिस किसी की भी आपको आवश्यकता है आप उस प्रकार का फॉर्म इसमें भरें। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस प्रकार का आदेश आज पारित हुआ है बी एल ओज़ और पदाभित अधिकारी के लिए, जो कि व्हाट्सएप पर भेजा गया है और बहुत ही ज़रूरी है इसको। आदेश के अनुसार ऑल एसडीएम तहसीलदार साहबान कृपया ध्यान दें। दिनांक सात ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, यहाँ पर शनिवार लिखा है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, रविवार है सात ग्यारह इक्कीस को प्रथम विशेष अभियान दिवस है। विशेष अभियान दिवस के लिए सभी तैयारी जैसे प्रेस, डुग्गी, लाउड स्पीकर आदि के माध्यम से बृहद प्रचार प्रसार कराया जाए। इसकी तैयारी सूचना जिला निर्वाचन कार्यालय को भी कल साय तक उपलब्ध कराई जाए।
दूसरा है, विशेष अभियान दिवस को प्रातः नौ बजे सभी पदाभित अधिकारियों, बीएलओ की प्रकाशन स्थलों पर शत प्रतिशत उपस्थिति सुनिश्चित कराई जाए। तीसरा, सभी पदाभित अधिकारियों, बीएलओ के द्वारा 11 बजे तक प्रकाशन स्थल पर अपनी उपस्थिति के फोटोग्राफ ईआरओ को भेजेंगे और ईआरओ द्वारा उक्त फोटोग्राफ प्राप्त करते हुए इसी ग्रुप में, यानी कि जो व्हाट्सएप ग्रुप में पूर्वाह्न साढ़े ग्यारह तक उपलब्ध कराए जाएंगे। चौथा है, विशेष अभियान दिवस में सभी ईआरओ, एईआरओ, नायब तहसीलदार एवं सुपरवाइजरों के द्वारा पदाभित अधिकारियों, बीएलओ की उपस्थिति सुनिश्चित करने हेतु प्रकाशन स्थलों का भ्रमण करेंगे और सायं पाँच बजे विस्तृत भ्रमण रिपोर्ट ईमेल ग्रुप पर उपलब्ध कराएंगे। पांचवा है, सभी बूथों के lat long AMF two type photo capture, PSL front view, PS front view की कार्रवाई हेतु सभी संबंधित को निर्देशित करें कि उक्त कार्य दिनांक आठ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक प्रत्येक दशा में पूर्ण हो जाए। छठवां, पीएससी, डीएससी अनप्रोसेस्ड की निस्तारण की स्थिति पर व्यक्तिगत ध्यान देकर कार्रवाई तीन दिवस में पूर्ण कराई जाए। आदेश अनुसार एडीएम बाय तो ये इस प्रकार का आदेश है, यानी कि सात नवंबर को विशेष अभियान की प्रथम तिथि है और उस और इस दिन सभी बूथ लेवल ऑफिसर और पदाभित अधिकारियों को अपने बूथ पर उपस्थित रहने का निर्देश दिया गया है। फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।